दोस्तों, सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले।
मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं, उस काम में लगा हुआ।
मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ। उस काम में लगा हूँ।
कि आप जब भोजन कर रहे हैं, पानी पी रहे हैं, कोई भी वस्तु आपके शरीर में अंदर जा रही है तो हमेशा बैठकर ही करिए। पानी पीना है तो भी बैठिए, खाना खाना है तो भी बैठिए, कुछ भी पीना खाना है तो बैठिए, खड़े खड़े कुछ मत करिए। ये खड़े खड़े खाना, खड़े खड़े पीना, ये सब तकलीफ के आने वाले बहुत खराब लक्षण हैं। इतनी तकलीफ आएगी कि तकलीफ में ही आप चले जाएं। तो आयुर्वेद ने इस पर बहुत सख्ती से कहा है कि खड़े होके खाना, खड़े होके पीना, कुछ भी, दूध हो, ताक हो, रस हो, भोजन हो, नाश्ता हो, कुछ भी ना खड़े होके खाना है ना खड़े होके पीना। कारण मैं आपको पहले बता चुका हूं। अब इसके आगे का नियम, इसके आगे का नियम है कि आप जब खा रहे हैं, कुछ भी खाना खा रहे हैं, तो एक खाना खाया माने सुबह का नाश्ता या दोपहर का भोजन, तो दूसरा खाना, एक खाने से दूसरे खाने के बीच में न्यूनतम समय 4 घंटे जरूरी है। न्यूनतम समय 4 घंटे जरूरी है। मतलब इसका सीधा सा ये है कि 4 घंटे के पहले कुछ मत खाना। अभी 12 बजे खाना खाया तो कम से कम दूसरा कुछ भी खाएं वो 4 बजे के पहले नहीं होना चाहिए। अधिक से अधिक कितना होना चाहिए? अधिक से अधिक का नियम है वो 6 घंटे का है। दोपहर का भोजन और शाम के भोजन में अधिक से अधिक अंतर 6 घंटे, कम से कम अंतर 4 घंटे। सवेरे का नाश्ता और दोपहर का भोजन कम से कम अंतर 4 घंटे, अधिक से अधिक अंतर 6 घंटे। इसको जिंदगी भर मेंटेन करिए, आप हमेशा इसको बना के रखिए अंतर को। फिर आप कहेंगे अगर 6 घंटे से ज्यादा अंतर हो जाए किसी कारण से, मान लीजिए कोई कारण ऐसा है जिसमें आपको सुबह का भोजन तो 10 बज गया और शाम का भोजन रात को 8 बजे के पहले नहीं मिलने वाला, अब क्या करें? तो आप ध्यान ये रखिए कि जैसे ही 6 घंटे आपके पूरे हो रहे हैं, सुबह का भोजन 10 बजे खाया, 6 घंटे पूरे हो जाएंगे 4 बजे, तो 4 बजे से लगातार थोड़ा थोड़ा बीच बीच में पानी पीते रहिए, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहिए। हर आधा घंटे 40 मिनट में एक आधा गिलास पानी पी लिया, फिर अगले आधा घंटे 40 मिनट में फिर पानी पी लिया, नहीं तो जूस पी लीजिए, नहीं तो कुछ फल खा लीजिए, कुछ नहीं मिलता तो शेंगा खा लीजिए, नहीं तो हरभरा खा लीजिए, फुटाने खा लीजिए, गुड़ खा लीजिए, कुछ ना कुछ खा लीजिए। क्यों?
कारण उसका वही है कि आपके शरीर में हमेशा एसिड बनता है पेट में, जिसको हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं। अगर पेट में कुछ है तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड उसको पचाने में उपयोग होता है, और अगर पेट में कुछ नहीं है तो वो एसिड ही आपके पेट को खाना शुरू कर देता है। और एसिड जब पेट को खाना शुरू करेगा तो उसी में से बीमारी निकलती है, अल्सर, पेप्टिक अल्सर। माने ज्यादा देर भूखा रहना अच्छा नहीं है। अगर भूखा रहना है तो उसका फिर नियम है, जैसे उपवास करना है तो उपवास का नियम है। एक दिन का उपवास करना है उसका अलग नियम है, 2 दिन का करना है अलग नियम है, 8 दिन का करना है अलग नियम है, 15 दिन का करना है बिल्कुल अलग नियम है, एक महीने का उपवास करना है उसके अलग नियम है। सभी उपवासों के अलग अलग नियम है और इसका पूरा अलग से एक अध्याय ही है उपवास के लिए। लेकिन सामान्य नियम जो मैं बताना चाहता हूं वो ये कि किसी भी कारण से आपको उपवास करना पड़े तो हर आधे घंटे 40 मिनट में पानी जरूर पीते रहिए, ताकि आपके शरीर को कोई भयंकर बीमारी ना लग जाए। हर आधा घंटे 40 मिनट में आधा गिलास पानी, एक कप पानी, 150 मिलीलीटर या 100 मिलीलीटर तक पानी पीते रहिए। उपवास अगर आपका ऐसा है जिसमें आप कुछ नहीं ले सकते तो पानी जरूर लेते रहिए। और उस समय जो आपने पूछा था कि नींबू मिलाया हुआ पानी लें तो थोड़ा बेहतर है, और उसमें थोड़ा मध मिला दें तो और भी बेहतर है। लेकिन आप में से कई लोग जैन धर्म का पालन करते हैं, जैन धर्म में मध का निषेध है, तो उस पानी में थोड़ा गुड़ मिला के लेते रहिए, पानी पीते रहिए। उपवास अगर आपको कितना भी करना है, एक दिन का करना है या एक महीने का, बीच बीच में पानी पीते रहिए, खाली मत रखिए पेट को। और पानी नहीं है तो पानी जैसा कुछ पीते रहिए, जैसे रस पीते रहिए, फल खाते रहिए। सभी फलों में 80% तक पानी ही होता है, केले को छोड़कर। केला एक फल है जिसमें पानी सबसे कम है, बाकी फलों में 80% तक और कुछ फलों में तो 90% तक पानी होता है, जैसे द्राक्ष। तो फल खाते रहिए, बीच बीच में थोड़ा पानी पीते रहिए। उपवास की स्थिति में वो जरूर करिए। और सामान्य रूप से एक भोजन से दूसरे भोजन के बीच में अधिक से अधिक 6 घंटे का अंतर, कम से कम 4 घंटे का अंतर रखिए।
दोस्तों, सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें। और हाँ, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करना ना भूलें।